Hello, good evening aspirant, this is Jai Singh this side and welcome to all of you on cracknow. Crack now पे मैं जय सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। Aspirant, BPSC daily mains answer writing series में हम जो है आपके लिए डेली एक क्वेश्चन लेके आते हैं, जिसमें हम आपको क्वेश्चन के जो एक सिनॉप्सिस होता है उसके एक आउटलाइन डिस्कस करते हैं कि आप उस क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट कर सकते हो। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि जितने लोगों तक ये वीडियो पहुंचती है बच्चे हमसे कनेक्ट करते हैं, अपने आंसर लिखकर भेजते हैं, तो हमें भी खुशी होती है कि हमारे द्वारा चलाया गया यह प्रोग्राम उन बच्चों तक पहुंच पा रहा है और काफ़ी हेल्पफुल साबित हो रहा है। तो सबसे पहले वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं। और आइए देखते हैं आज का हमारा क्वेश्चन क्या है, उसके हम आउटलाइन को देखेंगे। क्वेश्चन आपका है, राष्ट्रवाद पर टैगोर के विचारों का विश्लेषण करें और जानें कि वे गांधी और नेहरू के विचारों से किस प्रकार भिन्न हैं। तो यहाँ पर आपको तीन चीजों में तोड़ा गया है आपका question. Analyse the Tagore's view on nationalism and how they differ from those Gandhi, those of Gandhi's and Nehru. तो आपका राष्ट्रवाद जो है, सबसे मुख्य बात जो है इसमें वह राष्ट्रवाद है, और राष्ट्रवाद पर विचार पूछा गया है टैगोर का, और यह गांधी और नेहरू के राष्ट्रवाद से किस प्रकार अलग है आपको यह जानना है। तो तीन लोगों के जो राष्ट्रवाद हैं उनकी आइडियोलॉजी को जानना जरूरी है आपको। जब आप ये जानेंगे तब आप किस, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाएंगे, अदरवाइज ये लिखना बहुत मुश्किल हो जाएगा आप लोग के लिए। तो अगर हम बात करें तो सबसे बड़ी चीज होती है कि हम जनरली किसी चीज पे स्किप नहीं कर सकते, जंप नहीं कर सकते। हमें इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए जो टैगोर का दृष्टिकोण था, जो टैगोर का दर्शन था राष्ट्रवाद के लिए, उसे जानना जरूरी है। हमें गांधी का दर्शन और नेहरू का जो दर्शन है और उनका जो दृष्टिकोण है नेशनलिज्म के लिए, उसे जानना जरूरी है। तो जैसे अगर हम बात करें तो राष्ट्रवाद से तात्पर्य क्या है कि राष्ट्र के लिए उनकी सोच क्या है, राष्ट्र का निर्माण किस प्रकार से हो, लोगों की भूमिका राष्ट्र को लेकर कितनी समर्पित होनी चाहिए और क्या सोच रखता है एक देश एक राष्ट्र के लिए अपने नेशन को आगे बढ़ाने के लिए, यह बेसिकली राष्ट्रवाद के नाम से जाना जाता है। तो अगर हम बात करें तो राष्ट्रवाद के टैगोर पर, राष्ट्रवाद पर टैगोर के विचार पर, तो सबसे पहले बात यह करें कि रविंद्रनाथ टैगोर राष्ट्रवाद की जो अवधारणा है उसके ही आलोचक थे। तो उनकी उनकी जो एक राष्ट्रवाद को लेकर जो एक जनरली लोगों की संकल्पना होती है कि राष्ट्र के लिए लोगों की क्या भूमिका है, तो यहाँ पर जो टैगोर हैं वह इसके आलोचक थे। राष्ट्रवाद जो थियरी है इस सिद्धांत के ही है आलोचक थे। खासकर जब यह बीसवीं सदी की शुरुआत में सामने आ रही थी तो उसके संदर्भ में यह उसके आलोचक थे। राष्ट्रवाद पर अगर हम बात करें तो आध्यात्मिक और मानवतावादी आलोचना यह करते हैं टैगोर। तो अगर हम बात करें टैगोर के विचार राष्ट्रवाद पर, टैगोर के विचार राष्ट्रवाद पर। तो जैसा हमने देखा कि यह जो राष्ट्रवाद की संकल्पना है उसके यह जो है आलोचक थे। यह इनका जो मुख्य आधार था वह आध्यात्मिक और मानववादी जो आलोचना है उसके संदर्भ में यह राष्ट्रवाद की जो आलोचना है वह करते थे। तो इनका जो आधार था वह था आध्यात्मिक, आध्यात्मिक और मानववादी आलोचना। तो आध्यात्मिक और मानववादी आलोचना था, जिसमें अगर हम बात करें तो राष्ट्रवाद को टैगोर जो है वह भौतिकवादी और आक्रामक शक्ति के रूप में उन्होंने देखा, जिससे मानवीय मूल्यों और, और यह जो है आध्यात्मिकता को कमजोर किया। तो इन्होंने देखा कि यह एक भौतिकवादी और एक आक्रामक शक्ति है राष्ट्रवाद, जो आध्यात्मिक और मानववादी जो एक संदर्भ है उसको कमजोर करती है, मानव मानवता का जो एक भाव होता है उसे कमजोर करती है। और यह अक्सर जो होता है बेसिकली व्यक्तिगत स्वतंत्रता और दमन और संघर्ष को बढ़ावा देता है। तो राष्ट्रवाद को इन्होंने इस रूप में देखा। इनका यह मानना था कि जो भौतिकता है उसको यह प्रस्तुत करती है राष्ट्रवाद, जिसमें आध्यात्मिकता और मानवता जो है वह दब के रह जाती है और बाद में यह संघर्षों का कारण बनता है विभिन्न क्षेत्रों में मानवता के बीच में। तो इस रूप में इसकी संकल्पना का इन्होंने जो राष्ट्रवाद की संकल्पना थी उसको उन्होंने आलोचना किया। सार्वभौमिकता को इन्होंने एक तथ्य माना, सार्वभौमिकता को तथ्य माना इन्होंने, जो एक हम कह सकते हैं जो यूनिवर्सल यूनिवर्सलिटी है उसको इन्होंने सत्य माना। और टैगोर जो थे यह इसके सपोर्टर थे, इसके मानवतावाद के समर्थक थे। ये सभी मनुष्य की एकता में ये वे जो थे मनुष्य की एकता में विश्वास रखते थे और अत्यधिक राष्ट्रीय गौरव को विभाजनकारी मानते थे। तो राष्ट्र के प्रति ज्यादा उन्मुख होना वह राष्ट्र को विभाजित करता है, ऐसी इनकी संकल्पना थी टैगोर की। तो काफी कट्टू कटु थे ये राष्ट्रवाद को लेकर, आलोचनात्मक इनकी जो एक थियरी थी राष्ट्रवाद को लेकर इन्होंने प्रस्तुत किया। सांस्कृतिक पुनर्जागरण पे अगर हम बात करें तो इनका जो राष्ट्रवाद को लेकर एक संकल्पना थी, तो सांस्कृतिक सांस्कृतिक पुनर्जागरण जिसे हम कहते हैं कल्चरल रिनेसा। तो टैगोर ने राजनीति राष्ट्रवाद के बजाय सांस्कृतिक और शैक्षिक सुधार पर जोर दिया। इनका कहना था कि हम जो है अपने राजनीतिक राष्ट्रवाद को बढ़ावा देने के बदले अगर हम सांस्कृतिक और शैक्षणिक जो सुधार है अगर वह कर लेते हैं तो वही हमारे लिए एक राष्ट्रीय भावना है, राष्ट्रवाद का हम निर्माण करते हैं। तो इन्होंने सांस्कृतिक और शैक्षिक सुधार को महत्वपूर्ण माना, ठीक है। सांस्कृतिक पुनर्जागरण में शैक्षणिक और शैक्षणिक और सांस्कृतिक सुधार को महत्वपूर्ण माना, महत्वपूर्ण माना। तो यह बेसिकली एक मोटा मोटी ओवरव्यू था। अगर हम बात करें तो टैगोर के विचार जो है राष्ट्रवाद पर, आध्यात्मिक और मानवतावादी जो आलोचना थी, मानवता मा, मानवता को इन्होंने सर्वश्रेष्ठ रखा। राजनीतिक जो राष्ट्रवाद है उसका इन्होंने खंडन किया, उसका उन्होंने आलोचना की। सार्वभौमिकता को इन्होंने एक्सेप्ट किया और शैक्षणिक और सुधार संदर्भ में जो सांस्कृतिक सुधार हैं उसको इन्होंने महत्वपूर्ण माना, ठीक है। तो यह एक बेसिक आइडिया था राष्ट्रवाद के प्रति किनका, टैगोर का। अब हम गांधी के राष्ट्रवाद को देखते हैं कि गांधी की क्या एक भूमिका है, गांधी का क्या एक दृष्टिकोण है राष्ट्रवाद के प्रति। तो राष्ट्रवाद पर अगर हम गांधी जी के विचार को देखें तो यह मुख्यतः अहिंसा पर आधारित है। राष्ट्रवाद उनके लिए बेसिकली अगर हम बात करते हैं तो अहिंसा और सत्याग्रह पर आधारित है। तो गांधी जी का जो राष्ट्रवाद है देखते हैं, गांधी जी नेशनलिज्म। तो इसमें जो इनका आधार था वह आधार अगर हम देखेंगे तो आधार यह है अहिंसा और गांधी जी का जो आधार था वह अहिंसा था और साथ ही सत्याग्रह था, ठीक है। अहिंसा और सत्याग्रह पर आधारित था, अहिंसा और सत्याग्रह पर आधारित था, जिसमें यह कहते हैं कि स्वराज्य या स्वशासन के लिए जो व्यक्तिगत भूमिका है उसका निर्वाह करना चाहिए। स्वराज्य और स्वशासन को इन, जो इन्होंने तवज्जो दिया, स्वराज्य और स्वराज्य और स्वशासन को इन्होंने तवज्जो दिया। ठीक है, तो इस पर इनका आधारित जो राष्ट्रवाद था, इन्होंने समावेशी राष्ट्रवाद, सभी की भूमिका हो, सभी लोग जो है मिलकर आगे बढ़े, तो समावेशी जो राष्ट्रवाद है यह इनकी अवधारणा का हिस्सा था। समावेशी राष्ट्रवाद, समावेशी राष्ट्रवाद जो है यह गांधी जी की भूमिका थी। और फिर नैतिकता और नैतिक आधार के रूप में हम राष्ट्रवाद को एक्सेप्ट कर सकते हैं, जिसमें अगर हम बात करें तो आत्मनिर्भरता, सादगी और ग्रामीण विकास को इन्होंने ज़्यादा तवज्जो दिया, ज़्यादा इंगित किया। तो नैतिक नैतिकता आधारित जो राष्ट्रवाद है उसको इन्होंने महत्वपूर्ण दर्जा दिया। नैतिकता आधारित राष्ट्रवाद। तो नैतिकता आधारित राष्ट्रवाद में क्या है? नैतिकता आधारित राष्ट्रवाद में आत्मनिर्भरता, सादगी और ग्रामीण विकास। इसमें आपका आ जाएगा आत्मनिर्भरता, सादगी, सादगी से तात्पर्य वही उनका जो सादा जीवन उच्च विचार वाली जो संकल्पना थी वह, और ग्रामीण विकास, ग्रामीण विकास। तो यह बेसिकली गांधी जी का नेशनलिज्म था, गांधी जी का राष्ट्रवाद था। अब हम देखते हैं नेहरू जी का राष्ट्रवाद क्या था। नेहरू जी ने जो थी उनकी नैतिक दृष्टिकोण क्या था राष्ट्रवाद के प्रति। तो अगर हम बात करें जवाहरलाल नेहरू का, तो यह अधिक आधुनिकतावादी, धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक जो गणराज्य है उसको लेकर इनका संकल्पना था। तो अब हम देखते हैं नेहरू जी की संकल्पना राष्ट्रवाद को लेकर। नेहरू जी का राष्ट्रवाद, तो सबसे पहले तो आपको इसमें आधुनिकता का पुट दिखेगा, जो एक साइंटिफिक टेम्परामेंट है उसका पुट दिखेगा, और साथ ही इसमें आपके जो है अधिक आधुनिकतावादी, धर्मनिरपेक्षता और साथ ही साथ इसमें जो है बेसिकली आपका लोकतांत्रिक जो गणराज्य है उसकी भूमिका दिखेगी। तो ये आधुनिकतावादी होगा, इनका जो दृष्टिकोण है आधुनिकतावादी, आधुनिकतावादी है, साथ में लोकतांत्रिक है, आधुनिकतावादी, लोकतांत्रिक और जो तकनीकी विकास है उस पर आधारित है। तकनीकी विकास इस पर आधारित है नेहरू जी का राष्ट्रवाद। अगर हम बात करें तो इसमें धर्मनिरपेक्षता को वो सर्वोच्च स्थान देते हैं, जो कहते हैं कि धर्म को राज्य से अलग करना और अलग देखना, यह इनकी जो राष्ट्रीय भावना थी, राष्ट्रवाद था, उसको यह दिखाते हैं। तो धर्मनिरपेक्षता इनके राष्ट्रवाद में सर्वप्रमुख थी। धर्मनिरपेक्षता इनके राष्ट्रवाद में, नेहरू जी के राष्ट्रवाद में सर्वप्रमुख थी। और राजनीतिक और जो आर्थिक स्वतंत्रता है उसका यह काफी वैल्यू करते थे और यह कोशिश करते थे कि राजनीतिक संप्रभुता आर्थिक आत्मनिर्भरता पर ध्यान केंद्रित करे। तो आर्थिक आत्मनिर्भरता जो है यह इनका एक महत्वपूर्ण पहलू था इनके राष्ट्रवाद का, आर्थिक संप्रभुता या फिर विकास हम कह सकते हैं। ठीक है, तो यह कुछ बेसिक जो डिफरेंसेस थे, हमने टैगोर के देखे राष्ट्रवाद के प्रति, हमने गांधी जी का राष्ट्रवाद देखा और नेहरू जी का राष्ट्रवाद देखा। अब इनके बीच में अगर हम अंतर करने जाएँ तो टैगोर जो है वह उनकी जो राष्ट्रवाद के, उन्होंने राष्ट्रवाद की आलोचना की जो स्वाभाविक रूप से विभाजनकारी और आध्यात्मिक रूप से दिवालिया है। उनका तात्पर्य यह था कि अगर राष्ट्रवाद जो है वह स्वाभाविक रूप से विभाजनकारी और आध्यात्मिक रूप से यह दिवालिया है, तो उन्होंने आलोचना जो राष्ट्रवाद की संकल्पना थी उसको दरकिनार किया, उसकी आलोचना की। गांधी जी की बात करें तो गांधी जी नैतिक सिद्धांतों से बंधे हुए थे और उसके साथ ही जो है उन्होंने अहिंसा और स्वशासन को तवज्जो दिया, अहिंसा और स्वशासन को बढ़ावा दिया। नेहरू ने आधुनिकीकरण, वैज्ञानिक सोच के डेवलपमेंट को, धर्मनिरपेक्षता और जो सामाजिक और आर्थिक जो पहलू थे उस पर इन्होंने जोर दिया। तो यह बेसिक तीनों लोग के बीच का अंतर था। ठीक है, बाकी हम इसके कंक्लूजन को अगर देखें तो टैगोर की राष्ट्रवाद की आलोचना अधिक दार्शनिक और सांस्कृतिक थी, जिसमें राजनीतिक सीमाओं से परे सार्वभौमिक जो मानवीय मूल्यों पर जोर दिया गया। गांधी जी का राष्ट्रवाद नैतिक और समावेशी था, जिसमें उन्होंने सबको साथ लेकर आगे बढ़ने की बात कही। और साथ ही नेहरू का जो राष्ट्रवाद था वह व्यवहारिक और आधुनिकतावादी था, जिसमें धर्मनिरपेक्षता थी, सबको आगे लेकर चलने की संकल्पना के साथ साथ जो था तकनीकी डेवलपमेंट था, वैज्ञानिक जो थॉट थे उसको डेवलप करना, और इस रूप से यह जो तीनों अंतर हमने देखा। तो यह बेसिक इनके अंतर थे जिसके संदर्भ में हमने बात की। ठीक है, तो ये हमारा आज का एक सिनॉप्सिस था, एक ओवरव्यू था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और नए लोगों को जोड़िए ताकि नए बच्चे हमसे जुड़कर answer writing स्टार्ट कर सकें और जो उनकी तैयारी में एक बाधा बनती है हमारे माध्यम से हम उसे सॉल्व आउट करने का प्रयास करते हैं। तो हमारे उस प्रोग्राम से जुड़कर अगर जो है वह अपना जो सोल्यूशन है वह पा सकते हैं। यह हमारा फ्री प्रोग्राम है जिसपे हम एक क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। इसके अलावा हमारी टेस्ट सीरीज प्री और मेंस को लेकर हम कंडक्ट करते हैं, टेस्ट प्री और मेंस को, जिसमें हम आपको वीडियो डिस्कशन देते हैं, साथ में हम ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों क्लास देते हैं, जिसमें आपको लिखना सिखाते हैं कि कैसे आप एक बेसिक तरीके से शुरू करके अपने आंसर को अच्छा कर सकते हो। तो उसके संदर्भ में जानकारी के लिए आप दिए गए number nine seven one eight nine zero one three zero one पे आप कनेक्ट कर सकते हैं, आपको सारी डिटेल बताई जाएंगी। इसके अलावा हमारा फाउंडेशन बैच स्टार्ट होने वाला है, आप उसमें भी अपना एनरोलमेंट कर सकते हैं। उसके संदर्भ में भी जानकारी आपको दिए गए नंबर पर मिल जाएगी। और कुछ प्लेलिस्ट है महत्वपूर्ण हमारे इस चैनल पर, जिसमें आपके पॉलिटी के प्लेलिस्ट हैं, पंकज सर द्वारा कराई गई हैं, जो प्री और मेंस को ध्यान में रखते हुए वह प्लेलिस्ट बताई गई है और उसमें आपको प्री और मेंस की पूरी जो आपके पूरी व्याख्या के साथ उसको संदर्भित किया गया, बताया गया है। तो यह आपके लिए जीवन आसान करने वाली क्लास है पॉलिटी की। उस प्लेलिस्ट को आप गो थ्रू कर सकते हैं, देख सकते हैं। साथ ही इम्तियाज अहमद की क्लास है, इम्तियाज अहमद की प्लेलिस्ट है, आप उसे देखेंगे तो यह बिहार के एग्जाम में काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। इम्तियाज अहमद से क्वेश्चन काफ़ी बड़ी संख्या में पूछे जाते हैं, तो उसके पूरे डायमेंशन को, उस एमसीक्यू के सारे जो डायमेंशन हैं, चारों जो उसके ऑप्शन होते हैं उस पर डिस्कशन किया गया है। आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा जो आपकी प्री परीक्षा में सहायक होगा। तो इस प्लेलिस्ट पे आप जा सकते हैं। इसके अलावा इकोनॉमी की प्लेलिस्ट है जिसे आप देख सकते हैं, उसमें भी सारी चीज़ें बताई गई हैं। और सुबह दस बजे की प्लेलिस्ट है जिसमें आपको मिलता है Bihar special playlist, Bihar special playlist, Bihar special playlist, आप इस पर भी जा सकते हैं और आपके जीवन आसान करने वाली क्लासेस वहां पर मिलेंगी। तो ये कुछ प्लेलिस्ट हैं जिस पे आप गो थ्रू कर सकते हैं। बाकी हमारे चैनल से जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नए हैं तो, और अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए। पढ़ते रहिए, व्यस्त रहिए। मिलते हैं आपसे नए क्लास में नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए have a great day. जय हिंद।